नमस्कार मैं आनंद मैं बिहारी निउस से मैं आपको चार अगस्त के मौसम के बाड़े में बताने जा रही हूँ आईमडी मौसम रिपोर्ट के मुताविक बिहार के कुछ जिलों में धूल भड़े बाडल उड़ेंगे कहीं बारिस होगी तो कहीं बाडल छाये रहेंगे जो कुछ इस प्रकार है अररिया जिला में अधिक्तम तापमान 33 दिगरी सेल्सियस तथा नियूनतम तापमान 29 दिगर सेल्सियस रहेगी अरवल जिला में अधिक्तम तापमान 35 दिगरी सेल्सियस तथा नियूनतम तापमान 27 दिगरी सेल्सियस रहेगी और अंगाबाद जिला में अधिक्तम तापमान 35 दिगरी सेल्सियस तथा नियूनतम तापमान 27 दिगरी सेल्सियस रहेगी आकास में बादल चाहे रहेंगे गलजना और धूल भड़ी हवा चलेगी और हलकी बारिस भी हो सकती है कटिहार जिला में अधिक्तम तापमान तथा नियूंतम तापमान अधिक्तम तापमान 35 दिग्री के रहेगी कुछ हिस्वों में तूफान भी आ सकता है चप्रा जिला में अधिक्तर्वं द्ग्री के लखेगी आकास निच्ए कोछ हिस्वों में तूफान भी आ सकता है जहाना बातव जिला भी 35 दिगरी सेल्सियस तथा न्यूंत्म ताप मान 28 दिगरी सेल्सियस रहेगी। छेत्र के कुछ हिस्सों में तूफान भी आ सकता है नालंदा जिले में अधिक्तम तापमान 33 दिग्री सेलसियस तथा न्यूंतम तापमान 27 दिग्री सेलसियस रहेगी आकास में बादल छाये रहेंगे गलजना और धूल भड़ी हवा चलेगी हलकी बारिस भी हो सकती है पुर्णिया जिले में अधिक्तम तापमान 35 दिग्री सेलसियस तथा न्यूंतम तापमान 27 दिग्री सेलसियस रहेगी आकास में बादल छाये रहेंगे गलजना और धूल भड़ी हवा चलेगी हलकी बारिस भी हो सकती है पुर्णिया जिले में अधिक्तम तापमान 33 दिग्री सेलसियस तथा न्यूंतम तापमान 27 दिग्री सेलसियस रहेगी आकास में बादल छाये रहेंगे गलजना और धूल भड़ी हवा चलेगी हलकी बारिस हो सकती है पुर्णिया जिले में अधिक्तम तापमान 35 दिग्री सेलसियस तथा न्यूंतम तापमान 27 दिग्री सेलसियस रहेगी शेतर के कुछ हिस्सों में तूफान आ सकता है बेगु सराई जिला में अधिक्तम तापमान 35 दिग्री सेलसियस तथा न्यूंतम तापमान 27 दिग्री सेलसियस रहेगी शेतर के कुछ हिस्सों में तूफान आने की संभावना है भागलपूर जिला में अधिक्तम तापमान 35 दिगरी सेलसियस तथा नियूंतम तापमान 27 दिगरी सेलसियस रहेगी छेतर के कुछ हिस्सों में तूफान आने की संभावना बन रही है भोचपुर जिला में अधिक्तम तापमान 35 दिग्री सेल्सियस तथा न्यूनतम तापमान 27 दिग्री सेल्सियस रहेगी मधुबनी जिला में अधिक्तम तापमान 34 दिग्री सेल्सियस तथा न्यूनतम तापमान 27 दिग्री सेल्सियस रहेगी आंसिक रूप से बादल छाये रहेंगे गलजना और धूल भड़ी हवा चलेगी और हलकी बारिस भी हो सकती है मधेपुरा जिला में अधिक्तम तापमान 34 दिगरी सेलसियस तथा नियूनतम तापमान 27 दिगरी सेलसियस रहेगी धूल भड़ी हवा चलेगी मुंगेर जिला में अधिक्तम तापमान 35 दिगरी सेलसियस तथा नियूनतम तापमान 27 दिगरी सेलसियस रहेगी आंसिक रूप से बादल छाये रहेंगे गलजना और धूल भड़ी हवा चलेगी और हलकी बारिस हो सकती है मुझपरपुल जिला में अधिक्तम तापमान 35 दिगरी सेलसियस तथा नियूनतम तापमान 28 दिगरी सेलसियस रहेगी मोती हारी में अधिक्तम तापमान 35 दिगरी सेलसियस तथा नियूनतम तापमान 27 दिगरी सेलसियस रहेगी आंसिक रूप से बादल चाये रहेंगे गल्जना और धूल भरी हवा चलेगी साथ में हलकी बारिश हो सकती है राजगीर में अधिक्तम तापमान 33 तिगरी सेलसियस तथा न्यूनतम तापमान 27 तिगरी सेलसियस रहेगी साथ ही आकास में बादल चाये होंगे रोहतास जिला में अधिक्तम तापमान 35 तिगरी सेलसियस तथा न्यूनतम तापमान 27 तिगरी सेलसियस होगी धूल भरी हवा चलेगी लखी सराई जिला में अधिक्तम तापमान 35 तिगरी सेलसियस तथा न्यूनतम तापमान 27 तिगरी सेलसियस रहेगी धूल भड़ी हवा चलने की संभावना है शिभर जिला में अधिक्तम तापमान 35 दिगरी सेलसियस तथा नियूंतम तापमान 27 दिगरी सेलसियस रहेगी धूल भड़ी हवा चलने की संभावना है शिभर जिले में अधिक्तम तापमान 34 दिगरी सेलसियस तथा नियूंतम तापमान 27 दिगरी सेलसियस रहेगी सहरसा जिले में अधिक्तम तापमान 35 दिगरी सेलसियस तथा नियूंतम तापमान 28 दिगरी सेलसियस रहेगी धूल भड़ी हवा चलने की भी संभावना बताई जा रही है सारन जिला में अधिक्तम तापमान 33 दिगरी सेल्सियस तथा न्यूंतम तापमान 26 दिगरी सेल्सियस रहेगी सीता मधी जिला में अधिक्तम तापमान 35 दिगरी सेल्सियस और न्यूंतम तापमान 27 दिगरी सेल्सियस बनी रहेगी सिवान जिला में अधिक्तम तापमान 25 दिगरी सेल्सियस तथा न्यूंतम तापमान 28 दिगरी सेल्सियस रहेगी शुपॉल जिला में अधिक्तम तापमान 24 दिगरी सेल्सियस तथा न्यूंतम तापमान 28 दिगरी सेल्सियस रहेगी आकास में बादल छाये रहेंगे अभी के लिए इतना है अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे यूटूब चैनल बिहारी नियूज को सब्सक्राइब करे एवं बिल आइकन दबाना न भूले धन्यवाद